नमस्कार, मैं doctor Sanjay Garg, consultant urologist and andrologist, Manipal hospital Ghaziabad. आज हम बात करेंगे बहुत ही कॉमन टॉपिक की, जिससे ज़िंदगी में कभी ना कभी हर इंसान अगर परेशान रहता है या उसको ये तकलीफ़ हुई होती है, और वो क्या है, यूरिन Infection. Infection जैसे आप समझते हैं कि ये किसी भी अंग का किसी भी वक्त हो सकता है, लेकिन जो यूरिन Infection में हमारे जो जेनेटो यूरिन सिस्टम है, हमारा जो सिस्टम जहाँ यूरिन बनता है या उससे निकास होता है, इसमें Infection होने को हम यूरिन Infection बोलते हैं। तो ग्रॉसली स्पीकिंग इसको हम दो दो विभाग में बांटते हैं, दो पार्ट में बांटते हैं, अपर ट्रैक्ट Infection या lower tract infection. Upper tract infection का मतलब है कि Infection हमारी जिसमें किडनी, यूरेटर या ब्लैडर में होता है, और लोअर ट्रैक्ट में मतलब ब्लैडर से नीचे पेशाब के रास्ते में या इन चीज़ों पे अगर असर होता है तो उसको लोअर ट्रैक्ट Infection बोलते हैं। अब Infection कैसे हो सकता है और किस किस को हो सकता है? यूँ तो Infection किसी को भी हो सकता है, लेकिन कुछ एक चीज़ें होती हैं जो इसका, इस चीज़ को बढ़ावा देती हैं। और वो क्या चीज़ हो सकती है? या तो हमारे शरीर में इन अंगों में जिनमें Infection हो रहा है उसमें कुछ कमी हो, उसकी बनावट में कुछ ऐसी चीज़ हो, उसकी वजह से हो सकता है। जैसे कि अगर हमारी किडनी माल पोजीशन किडनीज़ हैं, उनके अंदर जो किडनी में यूरेटर का अटैचमेंट है कुछ इस तरह से है कि किडनी के ड्रेनेज में कुछ दिक्कत आती है, उसमें है किडनी की जो ड्रेनेज अगर प्रॉपर नहीं हो पा रही, उसके अंदर यूरिन ज़्यादा रुक रही है। इसी तरह से अगर लोअर ट्रैक्ट में पेशाब की थैली में यूरिन पूरी तरह पास नहीं हो पाती, काफ़ी सारी अंदर रह जाती है, प्रोस्टेट बढ़ जाते हैं जिसकी वजह से निकास टाइट हो जाता है। ये सब चीज़ें अगर हमारी बनावट की वजह से या स्ट्रक्चरल एबनॉर्मलिटीज़ हैं, कंजेनाइटली डिफॉर्म्ड किडनी हैं, उन कंडीशन में वो ये चीज़ें Infection प्रोन होती हैं। ये तो बात आई बनावट की। अब अगर पेशेंट रिलेटेड और फैक्टर्स, कोई और ऐसी बीमारी, या इसमें कई बार एज रिलेटेड फीचर्स भी होते हैं। एज रिलेटेड फीचर्स में ये देखा गया है कि बच्चों में ज़्यादातर की पैदाइशी एज में अगर हम देखें तो लड़कियों में Infection कई बार बड़ा कॉमन होता है। धीरे धीरे करके ये पाँच साल के बाद में Infection की प्रायोरिटी संभावना कम हो जाती है। फिर दोबारा देखें तो यंग एज में लेडीज़ में ज़्यादा Infection होता है। उसके बाद में जब चालीस साल के ऊपर ग्रेजुअली में आदमियों में भी इसकी संभावना बढ़ जाती है। अब ये लेडीज़ में क्यों कॉमन होता है? लेडीज़ में इसलिए कॉमन होता है क्योंकि यूरिन का रास्ता और हमारे गर्भाशय का रास्ता ये बहुत नज़दीक होता है, तो कई ऐसे Infection हैं जो एक जगह से दूसरी जगह जा सकते हैं। तो ज़्यादा संभावना होती है कि लेडीज़ में, यंग लेडीज़ में ये Infection, यूरिन Infection बहुत कॉमन है। कई बार उनमें रिकरेंट होता है, बार बार हो जाने की संभावना होती है। तो ये भी इसी तरह होता है कि अगर एक Infection पूरी तरह ठीक नहीं हुआ या दोबारा से Infection हो गया, तो ये भी देखा गया है कि यंग लेडीज़ में बहुत कॉमन है। जैसे जैसे एज बढ़ती है तो उस कंडीशन में क्योंकि आदमियों में प्रोस्टेट ग्रंथि बढ़ने लगती है, उसकी वजह से पेशाब के फ्लो में कमी हो जाती है, काफ़ी सारा पेशाब अंदर रुकने लगता है, तो इन सब कारणों की वजह से भी Infection की संभावना बढ़ जाती है।
अब बात आती है एसोसिएटेड बीमारियाँ, कोमॉर्बिडिटीज़। ऐसी अगर कोई बीमारी है, स्पेशली डायबिटिक्स, डायबिटीज़ ऐसी बीमारी है जो किसी को इन्फेक्शन प्रोन बना सकती है। इसी तरह डायबिटीज़ में सबसे कॉमन इन्फेक्शन होता है यूरिन इन्फेक्शन। ये शुगर जो है वो यूरिन में ज़्यादातर जब ब्लड लेवल बढ़ता है तो वो कुछ लेवल के बाद में यूरिन में भी शुगर लेवल बढ़ने लगता है, और जब शुगर लेवल बढ़ेगा तो कीटाणुओं को एक तरह से समझिए कि उनको वहाँ पे अपना पोषण मिल जाता है या वो पनप जाते हैं। और एक और होता है कि आदमियों में लिंग के द्वार पे वहाँ पे खाल का इन्फेक्शन या उसका इन्फेक्शन भी डायबिटिक्स में बहुत कॉमन है। कई बार तो ऐसा होता है कुछ पेशेंट्स हमने ऐसे देखे हैं कि वहाँ के इन्फेक्शन वो के लिए आते हैं ट्रीटमेंट और हम उनका टेस्ट कराते हैं तो निकलता है कि उनको शुगर है। समझने की बात यह है कि डायबिटीज़ एक ऐसी बीमारी है जिसमें यूरिन इन्फेक्शन बहुत कॉमन है। तो ये जब किसी पेशेंट को आ, हमारे पास में आते हैं ये कंप्लेंट लेके जिसमें हम सोचते हैं इन्फेक्शन है, तो पहले ये पता करना ज़रूरी है कि इन्फेक्शन का कारण क्या है। कोई ऐसी उनको समस्या तो नहीं है, शुगर वगैरह तो नहीं है उनको, या उनके कोई कंजेनिटल डिफॉर्मिटी तो नहीं है। तो ये सब चीज़ें हमारे को ट्रीटमेंट में बहुत ज़रूरी होती हैं जानना। अब कंप्लेंट्स क्या होती हैं, किस तरह से कोई पेशेंट आएगा कि हम ये सब सोचेंगे उसको इन्फेक्शन है। इन्फेक्शन के ज़्यादातर कब क्या फीचर्स होते हैं? पेशाब के इन्फेक्शन में सबसे पहले पेशाब में जलन होना चालू होगी, पेशाब बार बार जाना, पेशाब करते वक्त दर्द होना, ज़्यादा अगर ये हो जाए तो पेशाब में ब्लड भी आ सकता है। तो ये सब चीज़ें बताती हैं कि पेशाब में इन्फेक्शन हो सकता है। और अगर इन्फेक्शन ज़्यादा है शरीर में या यूरिन में तो उसको फीवर भी आ सकता है। तो ये सब बताती हैं कि पेशाब मतलब पेशाब का इन्फेक्शन है। और ये सब symptoms लेके अगर पेशेंट आता है तो हम उसको उस तरह से इवेल्युएट करते हैं। इवेल्युएट करने का मतलब है कि क्लिनिकल एग्जामिनेशन, हिस्ट्री लेना, पूरा जानकारी लेना और उसके बाद में क्लिनिकल एग्जामिनेशन करना। कई बार क्लिनिकल एग्जामिनेशन करने पे किसी पर्टिकुलर हिस्से में दर्द का भी एहसास हो सकता है। अगर ये किडनी वाले एरिया में दर्द हो रहा है, इसका मतलब कि इन्फेक्शन बढ़ गया है और किडनी को भी ग्रसित कर रखा है। पेशाब की थैली में दर्द हो सकता है, जो मूत्र विभाग में निकासी द्वार है उसमें भी कई बार सूजन हो सकती है। तो इस तरह से क्लिनिकल एग्जामिनेशन से हमें सोर्स ऑफ इन्फेक्शन, ये कहाँ से इसकी शुरुआत हुई, किस हिस्से को ज़्यादा इन्फेक्शन है, ये पता कर सकते हैं। फिर अगर बात आती है कुछ टेस्ट कराने की, तो टेस्ट कराने में सबसे कॉमन ये सबसे पहला टेस्ट होता है यूरिन का टेस्ट होना। यूरिन रूटीन टेस्ट कराते हैं और साथ में उसको कल्चर सेंसिटिविटी। कल्चर सेंसिटिविटी से हमें ये ज्ञात होता है कि किस कीटाणु से इन्फेक्शन हुआ है और उस पर कौन-कौन सी दवाइयाँ काम कर सकती हैं। यहाँ एक बहुत इंपॉर्टेंट बात मैं बीच में बताना चाहूँगा। कई बार ऐसा होता है कि एम्पेरिकली हम लोग दवाई, जरा सा इन्फेक्शन फील हुआ या कुछ भी ऐसे symptoms हुए, हमने दवाई ले ली या ओवर द काउंटर जाके दवाई ले ली, तो बिना जांच कराए या बिना डॉक्टर से मिले दवाई नहीं लेनी चाहिए। इसका नेगेटिव असर क्या होता है? इसका अगर हम बार बार दवाई खाते रहेंगे, खासतौर से एंटीबायोटिक्स अगर हम बहुत फ्रीक्वेंटली खाएंगे, ज़रूरत नहीं है तो भी खाएंगे, तो उससे हमारे शरीर में एक रेजिस्टेंस डेवलप हो जाता है। यानी कि कीटाणु जो जब एक्चुअल इन्फेक्शन कर रहा है तो वो एक कॉमन दवाइयाँ जो हम नॉर्मली हल्की दवाई या एक कह सकते हैं कि एक रूटीन में जो फर्स्ट लाइन थेरेपी है उससे उसको रेजिस्टेंस आ जाएगा, तो वो कीटाणु हमारी सेकंड लाइन थेरेपी या हायर एंटीबायोटिक्स से असर करेगा। तो ये चीज़ें ठीक नहीं होती हैं। इसलिए कभी भी अगर कुछ ऐसा सिम्टम है, कुछ भी है, तो कृपया करके अपने आप से ट्रीटमेंट ना चालू करिए। फिर जब हम ये तो हमने यूरिन रूटीन और कल्चर कराया, और क्या इन्वेस्टिगेशन हो सकते हैं? अल्ट्रासाउंड हमें कराना पड़ सकता है। अल्ट्रासाउंड ये देखने के लिए कि अभी हमारा किडनीज़ का, ब्लैडर का क्या हाल है, कोई साथ में और कोई कंजेनिटल डिफेक्ट तो नहीं है, साथ में कहीं कोई रुकावट तो नहीं है। कई बार रुकावट से जैसे मैंने आपको बताया था पथरी, पथरी भी ऐसी हो सकती है जो इन्फेक्शन के साथ हो सकती है या जिसके कारण से इन्फेक्शन हो सकता है। अगर पथरी ने हमारे ट्यूब में ब्लॉक कर दिया, किडनी को ब्लॉक कर दिया, तो उसके ऊपर रुकी हुई यूरिन वो इन्फेक्ट हो जाएगी और कभी-कभी तो ये इन्फेक्शन इतना अग्रसर हो सकता है कि उसमें मवाद बन सकती है। तो ये सब चीज़ें हमें क्लिनिकल चेकअप के बाद में, रूटीन टेस्ट के बाद में अल्ट्रासाउंड से हेल्प कर मिलती हैं। कुछ और इन्वेस्टिगेशन है, उनकी ज़रूरत रूटीन में नहीं पड़ती, बट जैसे सीटी स्कैन वगैरह हुआ, अगर हम कुछ और चीज़ सोच रहे हैं, पथरी सोच रहे हैं, कुछ ऑब्स्ट्रक्शन सोच रहे हैं, तब इनकी मदद लेनी पड़ती है। प्रोस्टेट ऐसी ग्रंथि है कि कई बार उसमें इन्फेक्शन अगर ज़्यादा हो जाए या कुछ ऐसा फील कर रहे हैं हम, चेक करने पे हमें लग रहा है, तो उसके लिए कुछ स्पेशल अल्ट्रासाउंड होते हैं जिसको ट्रस बोलते हैं, ट्रांसरेक्टल अल्ट्रासाउंड। तो ये सब चीज़ें जब हमें पता पड़ जाती हैं तब हम इनका इलाज चालू करते हैं। और जैसे मैंने बताया कि इलाज कुछ हमारे क्लिनिकल असेसमेंट पे होता है और ये जो टेस्ट मैं आपको बता रहा हूँ इनकी मदद से हमें हेल्प मिलती है कि हम क्या दवाई पेशेंट को प्रिस्क्राइब करें। अब इसका ट्रीटमेंट कितनी देर चलना चाहिए, इन रूटीन इन्वेस्टिगेशन के बाद में अगर किसी को पहली बार ये एपिसोड हुआ है, पहली बार इन्फेक्शन हुआ है, तो उस ड्यूरेशन में जैसे कि पाँच दिन की ड्यूरेशन है, हमें ट्रीटमेंट करना पड़ता है। बट अगर किसी को बार बार इन्फेक्शन हो रहा है, जिसको हम रिकरेंट इन्फेक्शन बोलते हैं या परसिस्टेंस ऑफ इन्फेक्शन बोलते हैं, तब उसमें ये ट्रीटमेंट हमारा लंबा भी चल जाता है। लंबा चलने का मतलब है कि पाँच दिन की बजाय कभी-कभी इन्फेक्शन की ड्यूरेशन तीन हफ्ता, छः हफ्ता या कभी-कभी उससे ज़्यादा भी होती है। कौन से इन्फेक्शन होते हैं जो ज़्यादा खिंच सकते हैं या ज़्यादा इनका लंबा ट्रीटमेंट चलता है? स्पेशली किडनी के इन्फेक्शन। अगर किसी को किडनी में इन्फेक्शन हुआ है, यूरिन इन्फेक्शन, तो उसको हम पाइलोनेफ्राइटिस बोलते हैं और इस कंडीशन में ये ट्रीटमेंट इनका कम से कम तीन हफ्ता या उससे ज़्यादा भी चल सकता है। प्रोस्टेट का इन्फेक्शन जैसे मैंने आपको बताया है, ये भी थोड़ी मुश्किल से ख़त्म होता है, तो उसमें हमें ट्रीटमेंट कभी-कभी छः हफ्ते से बारह हफ्ते तक चलाना पड़ जाता है। तो सही टाइम पे इन्फेक्शन को पकड़ना और ये क्यों चालू हुआ, कोई और चीज़ इसके साथ में नहीं है। जैसे अगर मान लीजिए पथरी साथ में है, तो जब तक हम पथरी का ऑपरेशन नहीं करेंगे या पथरी का कोई इलाज नहीं करेंगे, वो इन्फेक्शन ख़त्म नहीं होगा। हो सकता है कुछ दिन दवाई देने से वो कंट्रोल हो जाए, कम हो जाए, फिर दोबारा हो जाएगा। डायबिटीज़ है, अगर हम डायबिटीज़ का साथ में इलाज नहीं करेंगे, शुगर कंट्रोल नहीं करेंगे, तो वो दोबारा से बार बार इन्फेक्शन की संभावना रहती है। किसी के अगर जैसे मैंने बताया लिंग पे आगे इन्फेक्शन हो रहा है, तो उसमें अगर उसकी जो स्किन है टाइट हो जाती है, तो उस कंडीशन में उसको हमें खतना यानी कि सर्कमसीजन करना पड़ता है। अगर ये नहीं करेंगे तो बार बार इन्फेक्शन होगा। तो इसलिए इस इन्फेक्शन में कई बार उसके कारण को ट्रीट करना भी बहुत ज़रूरी होता है कि उसके पीछे कोई ऐसी चीज़ तो नहीं है जिसको हम ठीक करें, अब बिना उसको करें हम इन्फेक्शन पर पूरा कंट्रोल नहीं कर सकते हैं।
तो आखिरकार मैं यही बताना चाहूँगा कि कभी भी कोई ऐसे सिम्टम हो, शुरुआती तौर पे ही अगर हमें पता पड़ जाए कि पेशाब में जलन हो रही है, दर्द हो रहा है, ब्लड आ रहा है या कुछ भी है, तो हम बेटर है कि हम अपने फिजिशियन से और स्पेसिफिकली यूरोलॉजिस्ट से मिलें, जिससे कि कारण पता पड़ सके कि ऐसा क्यों हुआ है और उसका टाइमली इलाज हो जाए, जिससे वो कम दवाइयों से ही बेहतर कंट्रोल कर सकें। नमस्कार।